जपान को दिखाती हुए ये मोवी स्टार्ट होती है जहांपर हमें एक आदमी दिखाया जाता है जो कि क्रीमिनल था और वो पुलिस से बचते हुए भाग रहा था अचानक उस क्रीमिनल को हार्ट अटेक हो जाता है जिसकी वजह से वो मर जाता है इसके बाद हमें बड़े क्रीमिनल दिखाये जाते हैं जिने कानून ने कोई भी सजा नहीं दे थी इसकी इलावा और भी ऐसे लोग थे जो जेल में थी वो सब किसब हार अटेक की वजह से मारे जाते हैं अब ये डेथ सोना कोई नेचरल नहीं था बलकि ये सब कुछ एक लड़का कर रहा था जिसका नाम होता है लाइट असल में लाइट को एक एंशन बुक मिली थी और वो कोई आम बुक नहीं थी बलकि वो एक डेथ नौट थी और जिसका नाम भी उस बुक में लिखा जाएगा वो मर जाएगा और मरने वाला उसे मेठ़से मरेगा जो तरीका बुक में लिखा जाएगा इसके लावा ये बुक लोगों पर अपना कंट्रोल भी कर सकती है अब क्योंकि लाइट को ये बुक मिली थी तो वो क्रिमिनल्स का नाम इस बुक में राइट करता जा रहा था ताकि बुराई को खतंग किया जा सके सड़न इतनी सारे डेट्स होने की वज़े से पूरे दुनिया में दैशित फैल जाती है कि लाइट ने बुरे लोगों को मानने की बाद अपना एक नाम बे जूस कर लिया था उसने अपना नाम जूस किया था कीरा खुछ लोग तो कीरा को ही अपना हीरो समझ रहे थी और ये नियूस पूरे दुनिया में काफि वाइरल हो चुकी थी इसके बाद हमें लाइब न्यूस पर एक क्रीमिनल दिखाया जाता है जिसनी एक फैमिले को प्रेजर बना लिया था लाइट सुमेद सभी लोग इस न्यूस को देख रहे थी लाइट की हाथ में उस वक्त वो डेथ नॉट भी थी थोड़ी दिर के बाद यहनी उस दिखाये जाती है कि अचानक से उस क्रीमिनल की डेथ हो गई है कीरा यानि लाइट इस पार्ट में भी एक स्टूड़न्ट ही दिखाया गया है जोके लॉग का स्टूड़न्ट है कीरा की एक बेस्ट फ्रेंड होती है जिसका नाम होता है मिसा और उन दोनों का रिलेशनशिप काफी अच्छा था कॉलेज में लाइट मिसा को अपने बारे में बताता है कि एक रात में एक बार में गया और उस बार में क्रीमिनल्स भी थे यानि किलर चोड़ी करने वाले एक्सेक्टरा लाइट वहाँ पर कुछ क्रीमिनल्स की बाते सुनता है जो क्राइम करने की बावाजूद भी खुश थे क्योंकि उन्हें सजा नहीं हुई थी और वो क्रिमिनल्स लाइट के साथ भी मिस्विहेव करते हैं लेकिन लाइट चाहते हुए भी उनका कुछ नहीं कर सकता था और फिर बेबस लाइट बार से बाहिर आ जाता है और वो अपनी लाओ की बुक को फैक देता है ये सोचते हुए कि ये बुक बेकार है उसके किसी काम की नहीं क्योंकि इस बुक के होने की बावाजूद भी वो किसी को इंसाफ नहीं दिला सकता था लेकिन उसकी लाइट उस वक्त पलड़ जाते है जब उसे ये डेथ नौट मिलती है और ये बुक लाइट को एक जमेन पर पड़े हुए मिलती है और हैरत की बात तो ये है कि बुक के इलावा हर तरव पारिश बढ़ रही थी इसके बाद लाइट उस बुक को लेकर घार आ जाता है लाइट अपनी फ्रेंड मीसा से ये सारी बाते शेयर कर रहा था लेकिन मीसा को वो बुक के बारे में नहीं बताता क्योंकि लाइट किसी से भी अपना ये सिक्रेट शेयर नहीं करता था लाइट को जब ये बुग मिली थी तब वो इसके रियालिटी के बारे में कुछ नहीं जानता था कि ये बुग ये डेथ नॉट आखिर है क्या लेकिन लाइट इस बुग के रूल्स पढ़ लेता है इसके बाद रात खुजर जाती है और सुबा को हम लाइट को देखते हैं जोकि न्यूस पेपर पढ़ रहा होता है वो देखता है कि इस क्रिमिनल का नाम कल राद उसने डेथ नॉट में लिखा था वो मर चुका है ये देखकर लाइट काफे शॉक्ट रह जाता है इसके बाद भी लाइट को इस बुग पर बिलीफ नहीं आ रहा था इसलिए वो इस बुग को दुबारा चेक करना चाहता था और बुग को चेक करने के लिए लाइट उसे क्रिमिनल के पास जाता है जिसने बार में लाइट के साथ मिस्पिहेव किया था और अब लाइट डेथ नॉट में उसका भी नाम लिख देता है और साथ साथ वो उसके मौत का तरीका भी लिख देता है लाइट ने उसके लिए मौत का तरीका लिखा था हार्ट अटेक और देखते ही देखते थोड़े दीर में हार्ट अटेक की वज़य से उसकी मौत हो जाती है और लाइट की आंखों के सामने ही वो क्रिमिनल अपना दम दोड़ देता है ये देखकर लाइट और ज्यादा है रहान हो जाता है अब क्योंकि Angel of Death देखने में काफी ड्राउना था इसे वज़े से लाइट उसे डर जाता है लेकिन लाइट को बात में ये बात पता चल जाती है कि जिसकी पास ही बुक होगी Angel of Death सिरफ उसी को भी नजर आएगा Angel of Death लाइट को सारे बात डिटेल में समझाता है फिर हम जपान के कुछ पुलिस ऑफिसर्स को देखते हैं जो इन अचाना कोई डैस पर बात कर रहे थे पुलिस भी ये बात नाटिस करते हैं कि मरने वाले सिर्फ क्रीमिनल्स हैं इसके लावा पुलिस के जहन में और बहुत सारे बाते आ रहे थी कि आकरिये कीरा चाहता क्या है, कै सच में एक्जिस्ट करता भी है या नहीं और कीरा कोई हीरो नहीं है बलकि वो एक रिमिनल है क्यूंकि जो कुछ भी हो रहा था वो भी तो एक राइम ही था nा इसकी बात हमें लाइट के फादर दिखाय जाते हैं जो कि एक डिटेक्टिव थे और वो ही इस केस को हैंडल कर रहे थे और उनका मिशन था कीरा तक पहुँचना क्यूंकि कीरा किसी के भी कंट्रोल में नहीं था और सब को बेमौत ही मारता जा रहा था और ऐसा करते करते तो वो सब को ही मार डालेगा लाइट के फादर अपने जीनियर्स को कहते हैं कि ये केस काफ़ी कॉम्टिकेटिट है इसी भी इस केस को स्टड़ी करने के लिए एक इंटेलिजन डिटेक्टिव हमारी हेल्प करेगा और इस डिटेक्टिव का नाम है एल एल जो के लाइव इस केस को घंडल नहीं करेगा बलके सिर्फ इंटरनेट के दुरू ही उन लोगों की आपस में बात होगी एल का असली नाम ना तो कोई जानता था और ना है किसी ने उसकी शकल देखी हुई थी यहाँ पहले ही एल ने कीरा के बारे में काफ़ इन्वेस्टिगेशन की हुई थी जिसमें एल को काफ़ी सक्सेस भी हुई पहले पहले तो कीरा पर कोई भी बिलीफ नहीं करता था लेकिन फिर एल ने सबको दिखाया कि जितनी भी death हो रही है वो natural नहीं है क्योंकि हर साल की निस्बत इस साल काफी ज्यादा लोगों की death होई थी और mostly लोग heart attack की वज़े से ही मारे गए और हैरत की बात तो यह है कि जो लोग heart attack की वज़े से मारे गए वो medically बिलकुल normal थे light को अपने पास इस book को रखे काफी time हो गया था और light इस book की वज़े से काफी intelligent भी हो गया था फिर हम देखते हैं angel of death और light को जो एक दूसरे के काफी close से हर वक्त साथ रहते थे criminals को मार कर light का कहना था कि वो future बदल देगा यानि फिर दुनिया में कोई crime नहीं होगा अगर criminals मर जाएंगे तो फिर तबी हमने उस पर देखते हैं कि एल सब के सामने आ जाता है जहां पर वो कीरा को discuss कर रहा होता है कि कीरा कोई hero नहीं है बलकि वो एक killer है और हम जल से जल कीरा को पकड़ लेंगे ये बाते सुनकर light को काफी बुरा feel होता है और इसलिए वो एल को अपने रास्ते से हटाने के लिए और सब को ये बताने के लिए कि कीरा से टककर कोई अच्छी बात नहीं है तो वो उस death note में एल का नाम लिख देता है और ऐसा होते ही टीवी वाले एल को अटेक हो जाता है और वो मर जाता है सब लोग ये देखकर काफी हैरान रह जाते है और एल ये देखकर तो काफी खुश हो जाता है लेकिन light उस वक्ट शॉक्ट हो जाता है जिससे ये बात तो clear हो गई कि कीरा तुम जपान से ही belong करते हो एल ये भी कहता है कि कीरा तुम सिर्फ उसी person को मार सकते हो जिसका नाम और शकल तुम जानते हो ये देखकर light को काफी खुशा आ जाता है और वो काफी worried भी था क्योंकि अब तक वो ये सोचता आ रहा था कि वो नहीं पकड़ा जाएगा निकिन अब उसे फिकर इस बात की थी कि उसका टकर लेने वाला एल जो आ गया है क्योंकि light ना तो उसका नाम जानता था और ना ही कभी उसने उसका face देखा था इसके बाद एल और कीरा की इस fight की बारे में काफी discussion होती है एल का कहना था कि मैं एक justice हूँ और कीरा एक killer है इसलिए मैं कीरा को सजा दिलवाऊंगा Angel of death पे इस matter में light की कोई help नहीं कर सकता था क्यूंकि Angel of death पे शक बुक की मालिक को नजर आता है लेकिन वो किसी का साथ नहीं देता फिर हम देखते हैं कि एली नचानक होने वाली deaths का data निकाल लेता है और वो ये जान पाता है कि ये death schools और colleges की चुट्टी के बात होती है इसका मतलब ये है कि कीरा एक college student है पे सबका शक लाइट पर होता है क्यूंकि उसकी फादर एक detective भी थे और वो कीरा की case पर investigation भी कर रहे थे अब क्यूंकि लाइट अपने फादर की data पर access कर सकता था इसलिए वो शक की तायरे में आ गया अब क्यूंकि वो ये बात जान जुके थे कि कीरा schools और colleges के off time में लोगों को मारता है इसलिए लाइट अब school time में भी लोगों को मारने लगा अब यहाँ पर एल का doubt और ज्यादा बढ़ जाता है कि वो एक student ही है इसलिए कीरा ने हमारा दिहान पटाने के लिए अब schools time में भी killings करना शुरू करती है ल को ये बात में पता चल जाती है कि कीरा की access database तक भी है इसलिए लाइट की फादर को बताता है कि कीरा database बर भी access कर सकता है तो या तो कीरा कोई police officer है या फिर कोई अपना ही है कुछ दिन बार light को realize होता है कि police उस पर नज़र रख रही है L ने उसके पीछे कुछ detectives को लगाया हुआ है light L को अपने रास्ते से हटाना चाहता था angel of death light को बताता है कि मुझे सब पता होता है कि इंसान का नाम क्या है और इंसान की जिन्दगी के कितने साल बाकी रह गए है तब light angel of death को कहता है कि तुम मुझे अलका असली नाम बता दो जिसकी पतले में angel of death light क्या दी जिन्दगी की मांग लेता है और इसके लिए light साफ इंकार कर देता है जो agent light के पीछे लगा हुआ था जो बस की driver पर gun point कर देता है light ने वहाँ पर एक paper पर एक note लिखा था कि वो तुमें पकड़ लेगा तो तुम उसे gun चीन लेना लेकिन sudden वो paper light की हाथ से नीचे गिर जाता है और criminal ये देखकर उस paper को अपने हाथ में ले लेता है और फिर उस criminal की नज़र angel of death पर बढ़ती है criminal angel of death को काफी shoot करता है लेकिन वो तो खुद मौत का फरिष्टा था इसलिए उसे कुछ नहीं होता ये देखकर वो criminal डर जाता है इसलिए वो बस रोग कर वहाँ से भाग जाता है लेकिन एक कार उस criminal को hit कर देती है करने के लिए एक चाल चली थी वो एल को तो मार नहीं सकता था इसलिए वो उन लोगों को मारना चाता था जिने एल ने हायर किया था इसलिए अपनी कीलिंग्स का आगाज वो उस FBI agent से सब एजट्स की नाम ले लेता है जो जो agents इस case में शामिल थे लेकिन थोड़ी दिर बाद ही उस FBI agent की मौत हो जाती है और वो मौत भी heart attack की वज़े से ही होती है क्योंके light उस FBI agent को जिन्दा रखना नहीं चाता था इसलिए उसने उसको मौत दे दी अब यहाँ पर सवाल यह उड़ता है कि अगर कीरा हीरो है तो फिर वो अच्छी लगों को क्यों मार रहा है इसके बाद सब FBI agents एक एक करके मारे जाने लगे यह बात एल तक भी पहुंच जाती है और इस वज़े से सब पुलिस officers काफी डर जाते है क्योंकि उन्हीं लग रहा था कि कीरा के हाँ तो एक ना एक दिन हो भी मारे जाएंगे बहुत सारे पुलिस officers तो इस case को अधोरा छोड़ कर ही चले जाते है अब क्योंकि पुलिस के पास और कोई भी option नहीं बचा था इसलिए वो एल को कहते हैं कि हम आपसे मिलना चाते हैं फिर सब पुलिस officers एल से मिलने जाते हैं यहाँ पर हमें first time एल दिखाया जाता है जो कि बिल्कुल यंग था और किसी बच्चे की लोग दे रहा था और एजन्ट तो वो कहीं से भी नहीं लग रहा था क्योंकि तुम मेरा असलिए नाम जो नहीं जानते यह कहतर उस एजन्ट की वाइब वहाँ से चली जाती है इस बात की वज़े से मीजा काफी हैरान रह जाती है और लाइट भी काफी डर जाता है क्योंकि आइस्ता इस्ता उसका ये राज खुलता जा रहा था फिर हम देखते हैं एल को जो कि लाइट के रूम में कैमरास फिट करवा देता है जब लाइट को ये बात पता चलती है कि उस पर नज़र रखी जा रही है तो वो कोई भी ऐसे हरकत नहीं करता जिससे उस पर शाक आई इस बात की वज़े से एल के इलावा पाके सारे लोगों का शक लाइट पर से हट जाता है लेकिन हम देखते हैं कि लाइट सबकी नज़र से चुपकर ये काम करता जा रहा था इसका मतलब ये है कि वो लोगों को मारने से अभी भी बास नहीं आया इसके बाद लाइट की रूम से सारे कैमरास हटा दिये जाते हैं यहाँ पर दब दब ऐसा लग रहा था कि देने सब कुछ नॉर्मल हो गया है लेकिन जो एज़ेंट होती है वो अभी तक अपने हस्पेंट के डेथ की इंकौईरी कर रही थी वो एल को कॉल करके कहती है कि मैं अपनी जान को खत्रे में डाल रही हूँ लेकिन मैं यह साबित कर दूँगी कि लाइट ही की रहा है इसलिए वो एक जगा पर लाइट को बुलाती है जहां उसने मीसा को गन पॉइट पर गिया हुआ था और वो लाइट से ये बात मनवाना जा रही थी कि वो ही किरा है लेकिन लाइट इस बात को मानने से इंकार कर देता है और मोके का पाइदा उठा कर मीसा वहां से बाग जाती है फिर उस एजन्ट की वाइफ लाइट को शूट करने लगती है लेकिन गलती से वो गोली मीसा को लग जाती है और मीसा वही पर ही मर जाती है बाद में उस agent की wife खुद को भी मार लेती है जो कुछ भी वहाँ पर हो रहा था वो सब कुछ record हो रहा था इसके बाद police भी वहाँ पर आ जाती है फिर हम देखते हैं लाइट और एजल ओफ डेट आपस में बाते कर रहे हैं जहांपर लाइट एजल ओफ डेट को बता रहा होता है कि अभी अभी यहाँ पर जो कुछ भी हुआ वो मेरी प्लैन में शामिल था फिर लाइट अपनी फादर को कहता है कि मैं कीरा को पकरने के लिए आपका और आपकी बाके ओफिसर्स का साथ हूँगा लाइट ऐसा इसलिए करना जा रहा था तकि किसी का शक उस पर ना आ जाए और उसका राज हमेशे ने लिए राज ही रहेगा और वो अपना काम भी करता जाएगा लास्ट में वो एल से फेस टो फेस मिलता है और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है थेंक्यू पर वाचिंग